हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट, मेरे प्यारे छात्र, मेरे प्यारे साथी, आज फिर से हम लोग देखेंगे प्रीवियस प्रश्न, प्रीवियस क्वेश्चन जो 2018 में पूछा गया है। ये प्रश्न मैथ से लिया गया है, मैट्रिक के लिए वीवीआई है। आप देख सकते हैं इसमें एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन आज हम लोग बना रहे हैं। इसके पहले जितने प्रश्न थे एक से बावन, एक सौ बावन तक हम लोग पढ़ चुके हैं। पहला जो प्रश्न है इसमें एक सौ तिरपन नंबर प्रश्न है, है संख्या रेखा यानी नंबर लाइन पर प्रत्येक बिंदु प्रदर्शित करता है। देखो बाबू, प्रत्येक बिंदु जो संख्या लाइन आप खींचते हैं जीरो है, एक दो तीन करके जाते हो, दो तीन ऐसे, वैसे ही माइनस एक माइनस दो माइनस तीन संख्या रेखा। तो संख्या रेखा जो है आपका सभी संख्याएं जो है यहाँ मौजूद होती है, ये एक वास्तविक संख्या होता है। बाकी एक प्राकृत संख्या लिखा है, एक परिमेय संख्या लिखा है, एक अपरिमेय संख्या लिखा है। तो निश्चित में कोई एक निश्चित नहीं रहता है, ये आपका सही हो जाएगा। ये सब शामिल रहते हैं इसमें, ये सब शामिल रहते हैं। क्योंकि प्राकृत संख्या यहाँ से देखा जाए तो यहाँ से रहेगा प्राकृत संख्या, पूर्ण संख्या यहाँ जीरो से ले लो तो पूर्ण संख्या रहेगा, इधर से ले लो तो यहाँ से ऋणात्मक संख्या शामिल हो जाएगा, ठीक है। और शून्य और प्राकृत संख्या जो है यहाँ एक दो तीन, तो फिर से हम माइनस को शामिल कर देते हैं तो पूर्णांक संख्या हो जाएगा। यानी साधारण भाषा में समझो तो संख्या रेखा जो है वो सभी उस पर जितनी संख्याएं आती हैं वो कौन संख्या है, वास्तविक संख्या है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा निम्न दशमलव प्रसार शांत है। तो देखिए यहाँ है ग्यारह बटा सात सौ है, ग्यारह बटा सात सौ। अब इसको गुणनखंड करेंगे तो सात कहीं जाएगा नहीं, सात आएगा, ठीक है। इसमें भी गुणनखंड करेंगे तो इक्कीस सौ है, इक्कीस सौ में सात तरीके इक्कीस यानी सात भी आएगा और तीन भी आएगा, ठीक है। इसको करिए तो दो है, पाँच है, और यहाँ इसको यदि हम लोग क्या करेंगे कि गुणा कर देंगे सात गुणे सात गुणे सात में, तो आपका तीन सौ तैंतालीस हो जाएगा। यानी इस इससे ये कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा दो के पावर तीन और पाँच के पावर तीन, ठीक है। तो यही आपका सही उत्तर होगा, यही सही उत्तर होगा, ठीक है। चूँकि इसके शर्त जो होंगे वो आपका टू के पावर एन और फाइव के पावर एन के रूप में यदि होंगे, ठीक है, ये हर इसका किसी भी संख्या का हर यदि टू के पावर एन और फाइव के पावर एन के रूप में होंगे तो शांत होंगे, या केवल टू के पावर एन के रूप में होगा तो भी शांत होगा, फाइव के पावर एन के रूप में होगा तो भी शांत होगा, लेकिन इसके अलावा कोई और संख्या रहेगा तो अशांत होगा। जैसे इसमें आप देख रहे थे, इसमें सात था, ऊपर से कैंसिल नहीं होगा, इधर से भी कैंसिल नहीं होने वाला है, है ना।
तेरह सत्ते इक्यानवे हो जाएगा, नहीं कटेगा, समझे ना। तो आपका सही उत्तर ये हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, आपका दो तीन के पावर तीन तीन बच जाएगा, यानी उसके हर किसके बराबर हो जाएंगे, टू के पावर एन और फाइव के पावर एन के बराबर हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, सबसे छोटी, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो सोलह, बीस, चौबीस प्रत्येक से भाज्य हो वह है। तो अगला है ये क्वेश्चन जो है, यहाँ देख रहे हैं ना, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो सोलह, बीस तथा चौबीस प्रत्येक से भाज्य हो वह है, तो वह है। तो अब किस कौन कौन भाज्य होगा, भाज्य तो सौ ये नहीं है, चौबीस से नहीं हो पाएगा, ये चौबीस से है, बीस से है, लेकिन ये चौबीस से नहीं होगा, ये चौबीस से हो जाएगा। लेकिन आपको यहाँ क्या कहा है, पूर्ण वर्ग संख्या, वर्ग ये देखना है, वर्ग, तो वर्ग इसमें दो ही संख्या है, एक तो ये बी वाला है और एक है डी वाला। तो ये तो चौबीस से नहीं कटेगा, बीस से कट जाएगा, सोलह से कट जाएगा, लेकिन चौबीस से नहीं कटेगा, ये दोनों से कटेगा। तो सही उत्तर यही होगा, सही उत्तर हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक इनके महत्तम का चौदह गुना है। लघुत्तम समापवर्तक यानी एलसीएम तथा महत्तम यानी एचसीएफ का योग इतना है, यानी छः से है। यदि एक संख्या अस्सी हो तो दूसरी संख्या क्या कीजिए। देखिए इस प्रकार की संख्या को क्या करेंगे कि एचसीएफ को हम क्या करेंगे कि मान लेंगे, एचसीएफ को मान लेंगे एक्स, एलसीएम कहता है कि उसके चौदह गुना है तो चौदह एक्स हो जाएगा, ठीक है, चौदह एक्स हो जाएगा, इसको तो हमने मान लिया चौदह एक्स। अब कहता है यहाँ कि एलसीएम और एचसीएफ का जोड़ है छः सौ, तो यानी H C F plus L C M है छः सौ, यानी यहाँ एक्स है और प्लस यहाँ चौदह एक्स है, तो ये हो जाएगा छः सौ बाबू। और यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, छः सौ तो हो गया ना, अब यहाँ से ये हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह एक्स बराबर हो जाएगा छः सौ, और एक्स बराबर हो जाएगा छः सौ बट्टा पंद्रह, और पंद्रह चौका साठ यानी चालीस हो जाएगा। अब बताओ यहाँ एक्स का मान चालीस हुआ तो यानी एक्स क्या है जी, एक्स क्या है तो एच सी एफ है, तो एल सी एम कितना हो जाएगा, चौदह गुणे चालीस हो जाएगा, चौदह चौका छप्पन यानी पाँच सौ साठ। आप इन दोनों को जोड़िएगा तो आ जाएगा छः सौ, ठीक है। फिर कहता है कि एक संख्या, यहाँ देखिए कहता है एक संख्या दो सौ अस्सी है तो दूसरा संख्या बताइए। तो आपका डी वन, ठीक है, चाहे आपका एन वन दिया है दो सौ अस्सी, तो एन टू ज्ञात करना है। तो आप जानते हैं कि एन वन यानी पहला संख्या गुणे दूसरा संख्या बराबर एच सी एफ गुणे एल सी एम होता है, होता है ना। तो अब क्या करिएगा कि यहाँ आप कर दीजिए कि दो सौ अस्सी दिया है और एन टू यानी दूसरी संख्या निकालना है, यहाँ चालीस है और इसका पाँच सौ साठ है। अब क्या करिए, एन टू निकालना है तो सीधी सी भाषा है, यहाँ आप जनरली से इससे आकर भाग लगा दीजिए, या गुणा में है तो भाग लगेगा, तो यहाँ से कट जाएगा। आप देखो यहाँ से कट जाता है कि नहीं, चार सत्त यानी सात मर्द में कट जाएगा, सत्तर बटे छप्पन यानी अस्सी हो जाएगा। यहाँ जब अस्सी हो गया बाबू, यानी एन टू का अस्सी हो गया, आपको पता है कि एन वन है दो सौ अस्सी, ठीक है। जब अस्सी इसका आ गया और इसका दूसरा, तो हमको दूसरे नहीं ज्ञात करना था, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर, ऑप्शन बी। फिर आगे चलते हैं तो संख्या तेईस पॉइंट पैंतालीस को पी बाई क्यू के रूप में, जहां पी क्यू पूर्णांक है, क्यू इज नॉट इक्वल प्रकट किया जा सकता है। यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ तेईस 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 पॉइंट चार पाँच है, तो आपका सही उत्तर ये है, बी नंबर है। देख रहे हैं, यानी यहाँ है तेईस पॉइंट चार पाँच बट्टा में सौ है, ठीक है, आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ देखिए ध्यान से, यहाँ आप देख रहे हो कि क्या दिया है कि यहाँ कौन सही है, तो यहाँ आप देख रही क्या क्या है, शून्य का अल्फा बीटा है, तो इसमें जो दिया गया है ऑप्शन आप देख सकते हैं, अल्फा प्लस बीटा बराबर alpha beta, alpha plus beta बड़ा है अल्फा बीटा से, अल्फा इंटू बीटा से, अल्फा प्लस बीटा से छोटा है अल्फा इंटू बीटा से। आप पहले इसको हल कीजिए, आपका दिया है two x plus six six x, two x plus six x minus six, तो अल्फा प्लस बीटा निकाल लोगे तो कितना हो जाएगा बाबू, माइनस बी बाई ए होता है, तो माइनस छः बाई दो हो जाएगा, तो ये तीन हो जाएगा, यानी माइनस तीन हो जाएगा। अल्फा इंटू बीटा निकालोगे तो सी बाई ए होता है, तो सी के जगह पर माइनस छः बटा एक जगह पर दो है, तो दो हो जाएगा, तो दो तीन छः, यहाँ भी माइनस तीन, दोनों बराबर आता है, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर है अल्फा इंटू बीटा के, यानी इसमें आप देख लीजिए ऑप्शन में क्या दिया है, ऑप्शन में ऑप्शन नंबर एक सही है, ऑप्शन नंबर एक सही है। दूसरा आप देखिए, उसके बाद प्रश्न दिया है कि रैखिक रैखिक समीकरण रैखिक समीकरण युग्म एक्स टू वाई बराबर पाँच तथा थ्री एक्स प्लस बारह वाई बराबर दस, तो एक हल होगा, कोई हल नहीं होगा, एक से अधिक हल होगा, अनंत हल होगा। तो आप देख सकते हैं ए वन बराबर एक है, बी वन बराबर दो है और सी वन बराबर पाँच है, ठीक है।
और यहाँ ले दस समीकरण में करेंगे फिर बराबर करेंगे तो माइनस से माइनस कट जाएगा, दस समीकरण करेंगे तो ये माइनस में आएगा, ये भी माइनस में आएगा, ये सी वाला मान। लेकिन जब सी बाई सी टू करेंगे तो फिर कैंसिल हो जाएगा। ए टू का मान है आपका थ्री और बी टू का मान है बारह, सी टू का मान है दस। तो आप यहाँ लग लिख सकते हैं ए वन बटा ए टू बराबर एक बटा तीन, बी वन बटा बी टू बराबर दो बटा बारह यानी एक बटा छः, वही कटा दीजिएगा तो हो जाएगा। तो आप देखिए अब यही दोनों बराबर नहीं हुआ, यानी ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू के, अर्थात ये अद्वितीय हल है, यानी एक हल है, एक हल होगा, अद्वितीय हल है, एक हल होगा, ठीक है। और इसमें पूछा है कि निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है मेरे दोस्त, बहुपद नहीं है। तो बहुपद में देखो ई है, क्योंकि x का घात कम में माने कम से कम एक होना चाहिए बहुपद के लिए, x का घात एक होना चाहिए, रैखिक से शुरू होता है, एक रहेगा तो रैखिक होगा, दो रहता द्विघात, तीन रहेगा त्रिघाती। तो यहाँ आपका दो है, ठीक है, यहाँ ये x है वो बाहर है, और ये नहीं होगा क्योंकि x घात इसमें माइनस में आ जाएगा, ये बहुपद है, ये भी बहुपद है, ये भी बहुपद है। तो आपका सही उत्तर कहता है कि बहुपद नहीं है तो नहीं वाला सी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि कभी भी बहुपद में x यदि एक्स वाई जेड कोई भी हो वहाँ चर मान, तो चर के घात कभी भी ऋणात्मक नहीं आना चाहिए। अब चलिए ये प्रश्न है, आप देख सकते हैं यहाँ दिया है जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट तीन एक्स और माइनस में जीरो पॉइंट तीन सात बराबर में जीरो पॉइंट तीन सात एक्स माइनस में जीरो पॉइंट तीन। अब देखिए जो जिस जाति का है वहाँ कर दीजिए, ये वाला यहाँ लेकर आ सकते हैं आप, तो माइनस में जीरो पॉइंट तीन सात है तो यहाँ प्लस में जीरो पॉइंट क्या हो जाएगा, तीन सात हो जाएगा। यहाँ जीरो पॉइंट तीन सात है, एक्स है, तो इसको लेकर आ सकते हैं तो ये माइनस में हो जाएगा, समझे ना, तो यहाँ माइनस में हो जाएगा जीरो, जीरो पॉइंट तीन, ठीक है, ये माइनस में हो गया एक्स में। अब क्या होगा कि ये घटेगा इससे, तो घटेगा तो यहाँ जीरो लुप्त है, घटेगा तो माइनस में बचेगा जीरो पॉइंट जीरो सात, यहाँ हो जाएगा, ये भी घटेगा तो यहाँ भी बचेगा जीरो पॉइंट जीरो सात एक्स। एक्स का मान निकालेंगे तो माइनस जीरो पॉइंट जीरो सात बटा जीरो पॉइंट जीरो सात, तो ये कटेगा तो बराबर माइनस एक आएगा, तो इसके लिए आंसर आपका जो माइनस एक होगा वो आपका सही होगा, ठीक है। अगला है कि छः एक्स के पावर फोर वाई तथा बारह एक्स वाई का महत्तम समापवर्तक यानी एच सी एफ। तो यहाँ आप देख लीजिए कि यहाँ है आपका छः, तो छः एक्स वाई गुणा में एक्स तीन कर दीजिए, ठीक है। फिर एक है यहाँ, तो यहाँ करिए छः एक्स वाई गुणा में दो कर दीजिए, छः दूना बारह हो जाएगा। अब यहाँ से जो मिलता है वो इसका एच सी एफ हो जाएगा, ये आपका सही होगा। चलिए मेरे दोस्तों, आ, ये वाला क्वेश्चन जो है एक सौ तिरसठ नंबर, संख्या नंबर एक सौ तिरसठ, प्रश्न नंबर एक सौ तिरसठ, ये आप लोग बनाइए, ठीक है। बहुत आसान है, बहुत मज़ेदार है, ये आप लोग स्वयं हल करिए, ठीक है। अब अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, यदि द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण A x square minus four A x plus two A plus one बराबर जीरो हो तो समा, यदि जीरो हो का समान मूल है तो ए का मान बताना है। मूल समान होगा तो जब मूल समान होगा तो डी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो। यहाँ देखिए दिया है, यानी समीकरण दिया है आपका A x square, A x square minus four A x और प्लस में है, प्लस में है two A plus one, two A plus one बराबर जीरो। तो यहाँ मूल समान होंगे तो कितना हो जाएगा, मूल समान होंगे तो बाबू मूल समान हो जाए होंगे तो हो जाएगा आपका, आपका हो जाएगा बी स्क्वायर, यानी फार्मूला होता है B square minus four A C बराबर जीरो, ठीक है। तो बी के जगह पर क्या है यहाँ देख रहे हो, तो माइनस फोर ए है, तो ए के square minus four I into A के जगह पर तो बाबू ए ही है तो ए ही रखो, सी के जगह पर यहाँ देखो कितना है, सी के जगह पर है तो यहाँ टू ए प्लस वन हो जाएगा बराबर में जीरो होगा, ध्यान देना। यहाँ से हो जाएगा सोलह ए स्क्वायर माइनस में ये चार ए से हम यहाँ गुणा करेंगे तो ये आठ ए स्क्वायर माइनस में चार ए होगा बराबर में जीरो होगा, ठीक है। फिर यहाँ इसमें से घटेगा, दोनों एक जाति का है तो आठ ए स्क्वायर बचेगा माइनस चार ए बराबर जीरो हो जाएगा। अब चार ए कॉमन ले लेंगे तो टू ए माइनस वन बराबर जीरो हो जाएगा। अब भाई तो इधर आएगा तो भाग लगेगा तो जीरो हो जाएगा, तो टू ए माइनस वन बराबर जीरो हो जाएगा, यानी ए बराबर वन बाई टू हो जाएगा। ए बराबर वन बाई टू हो जाएगा तो अब ए बराबर वन बाई टू कहाँ है, तो ऑप्शन नंबर बी में है। अब देखिए कहता है चौंसठ के वर्गमूल, चौंसठ के वर्गमूल की चौंसठ के घनमूल से भाग देने पर, देखिए चौंसठ के वर्गमूल करेंगे तो कितना आएगा बाबू, आठ आएगा, और चौंसठ के घनमूल करेंगे तो कितना आएगा, चार आएगा, क्योंकि चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ, घनमूल करेंगे तो क्या आएगा, चार आएगा। अब कहता है कि वर्गमूल चौंसठ के वर्गमूल की चौंसठ के घनमूल से भाग देने पर मान होगा। जब हम इस चार से इसमें भाग देंगे तो चार दूना आठ आएगा, तो दो ऑप्शन दो हो जाएगा। इसमें कहते हैं एक्स के पावर एन प्लस वन एक, एक गुणक एक्स प्लस वन है, जिसमें सिर्फ तभी तब यहाँ कहते हैं एन एक्स, एन एक धनात्मक पूर्णांक है, यही सही होगा, एन एक धनात्मक पूर्णांक है। क्या हो जाएगा, एन एक धनात्मक पूर्णांक है, ठीक है ना। ये आपका सही है जो मैंने कहा था कि आपका चौंसठ है, चौंसठ देख लीजिए, ध्यान दे देख रहे हैं ना, नहीं लिखा, कैमरा इधर हो गया। तो चौंसठ के वर्गमूल की चौंसठ के घनमूल से भाग देने पर क्या इसका मान क्या हो जाएगा, तो चौंसठ का वर्गमूल करेंगे तो आठ आ जाएगा, और चौंसठ के घनमूल करेंगे तो चार आ जाएगा, तो चार से आठ में भाग कर देना है, आपका सही उत्तर हो जाएगा दो। फिर वही हाल है यहाँ एक सौ छाछठ में आपको क्या कर देना है, इसका मान सही मान ये हो जाएगा ऑप्शन ठीक है, धन्यवाद।